Maths trick series की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। ये पहली वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे multiplication tricks की। तो कैलकुलेशन आपका लगभग हर एग्जाम्स में आप करते ही हैं, तो multiplication tricks हम जानेंगे कि आप इजीली कैसे दो नंबर्स को जल्दी multiply कर पाएंगे, तो वो हम इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल हमारे Ranking Pedia Education को अभी सब्सक्राइब कर लें और इस क्लास का जो आपका पीडीएफ होगी वो आपको हमारे वाईटी क्लास नोट सेक्शन पे मिलेगी। इसके अलावा जो अपकमिंग जो क्लासेस होंगी आपकी math रीजनिंग सीरीज़ में, तो वो आपकी classes YT class note section पे आप उसकी पीडीएफ एक्सेस कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन में। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम यहाँ पे बात करेंगे आपकी पार्ट वन, इसको हम नाम देते हैं। इसमें हम उन नंबर्स का multiplication करेंगे जो आपके हंड्रेड से कम हैं। उन नंबर्स का करेंगे जो आपके हंड्रेड से कम हैं या आप लेस कह लो। तो पहले हम क्वेश्चन देखेंगे। आपका पहला क्वेश्चन आप कोई भी लीजिए, जैसे कि हमने लिया 84 इंटू नाइन्टी वन। अब इसका multiplication हमें करना है, तो आप इजीली कैसे जल्दी आप कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे पहले क्या 100 को हम यहाँ पे बेस कंसीडर करेंगे और हम इजीली कैसे इसको कैलकुलेट करेंगे, multiply करेंगे। तो 100 से 84 आपका कितना कम है, आपका ये 16 कम है, 16 आपका लेस है 84 100 से। तो वहीं 91 आपका 100 से कितना लेस है, तो ये आपका 9 लेस है, यानी नौ, नौ आपका कम है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 84 में आप या तो 9 घटा लो या तो आप 91 में 16 को सब्ट्रैक्ट कर लो, वो चीज़ आप यहाँ पे लिखेंगे। तो 84 को अगर हम 84 से अगर हम 9 को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आपका आता है 75। अब हम क्या करेंगे, 16 इंटू नाइन इसको हम multiply करेंगे। तो 16 इंटू नाइन को जब हम multiply करेंगे तो आपका क्या आएगा, ये आपका आएगा 144। इसकी जो दो आपकी लास्ट डिजिट है उनको हम यहाँ पे लिखेंगे 44, और जो ये आपका 1 है, जो आप, आप यहाँ पे 1 देख रहे हैं, इसको हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो ये आपका कितना हुआ, 7644। ये आपका फाइनल आंसर है 84 इंटू नाइन्टी वन का। जब हम multiplication करेंगे तो आपका आंसर ये आएगा। इसी तरह से हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन मैंने लिया सपोज 95 इंटू 73। अब यहाँ पे भी सेम आपको उसी तरह करना है जैसा आपको मैंने बताया। 100 से 95 आपका कितना लेस है, आपका 5 लेस है। तो वहीं 100 से आपका 73 कितना लेस है, या आपका 27 लेस है। अब आपको क्या करना है, 95 से या तो आप 27 को सब्ट्रैक्ट कर लो या तो आप 73 में से 5 को सब्ट्रैक्ट कर लो, तो आपका कितना आएगा, 73 से अगर हम 5 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका आएगा 68। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, 27 का multiplication करेंगे 5 से, कितना आएगा, 27 का जब हम multiplication करेंगे 5 से तो आपका आएगा 135। इसमें हम क्या करते हैं, लास्ट की टू डिजिट, टू डिजिट यहाँ पे लेते हैं, तो वो हमने यहाँ पे 35 लिख लिया और जो ये आपका 1 है ये हमने यहाँ पे ऐड कर दिया। ये आपका कितना हुआ, 6935। ये आपका है फाइनल आंसर जब हम multiply करेंगे 95 को 73 से। चलिए एक और क्वेश्चन हम देख लेते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिया 81 इंटू 92। तो इसमें भी सेम आपको उसी तरह से करना है। अब 100 में से जब आप 81 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका कितना आएगा, 19, ये आपका लेस है। 92 आपका 100 से कितना लेस है, आपका 8 लेस है। अब या तो आप 81 में से 8 को सेपरेट कर लो या तो आप 92 में 19 सेपरेट कर लो, आपका जो आएगा वो यहाँ पे आप लिख दो। तो 81 में से जब हम 80 को 8 को यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आपका आंसर आता है 73। अब हमें क्या करना है, 19 का multiplication करना है आपका 8 से, तो आपका कितना आएगा 152। यहाँ की जो लास्ट टू डिजिट है वो हम यहाँ पे लिखेंगे 52, और ये जो आपका 1 है यह कैरी हम यहाँ पे कर देंगे प्लस वन। तो ये आपका कितना आया फाइनल 7452। ये आपका फाइनल आंसर है जब हम 81 का multiplication करते हैं 92 से। तो ये हमने कुछ जाना। एक मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ये आपका फोर्थ क्वेश्चन, ये आपका होमवर्क रहने वाला है 75 इंटू नाइन्टी वन। इसका multiplication करके हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, ये आपका होमवर्क है। चलिए अब आगे बात करते हैं। अब हमने जाना, पहले हमने जाना था कि जब आपका नंबर 100 से कम हो तो हर बार तो ये नहीं रहेगा। अब हम इसमें जानेंगे कि जब आपका नंबर 100 से ज़्यादा हो, ये आपका पार्ट 2 है। यहाँ पे हम उन नंबर्स का multiplication करेंगे जो आपके हंड्रेड से ज़्यादा हैं, या फिर आप ये कह लो मोर देन हंड्रेड। तो इसमें अब हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे, इसमें भी सेम आपको क्या करना है, हंड्रेड को आप बेस मान के चलो। यहाँ पे भी हमें सब में हंड्रेड को बेस कंसीडर करना है। तो चलिए देखते हैं पहला आपका क्वेश्चन कैसा क्या है। तो पहले हम सपोज करते हैं 102 इंटू 108। अब इसमें हमें क्या करना है, 100 में आपका 102 कितना ज़्यादा है, आपका दो ज़्यादा है। ठीक है, यहाँ पे हम रेड से मार्क कर लेते हैं या हम ब्लू लेते हैं, ब्लू कलर ले लेते हैं। यहाँ पे आपका दो ज़्यादा है। इसी तरह 108 आपका 100 से कितना ज़्यादा है, 8 ज़्यादा है। अब हम क्या करेंगे, या तो आप 102 में 8 को ऐड कर लो, या तो आप 108 में 2 को ऐड कर लो। आपका कितना आया, 110, इतना आ गया। अब इन दोनों का multiply जो आए, multiplication करके जो आपका आंसर आएगा वो आप यहाँ पे लिख दो। तो 8 इंटू टू multiply करेंगे कि आपका कितना आएगा, 16। ये आपका फाइनल आंसर है। इसी तरह से नेक्स्ट हम क्वेश्चन यहाँ पे लेते हैं। हमने लिया 115 इंटू 106। अब इसका क्या आएगा, तो इसमें भी हम सेम आपका वही करेंगे। 100 से आपका 115 कितना ज़्यादा है, आपका 15। ठीक, अब 100 से 106 आपका कितना ज़्यादा है, 106 आपका 100 से कितना ज़्यादा है, तो आपका 6 ज़्यादा है। अब 115 में या तो 6 ऐड कर लो, या तो आप 106 में 15 ऐड कर लो, कितना आपका आएगा, 121, 121 आया। ठीक है, अब इसका जो multiplication आए वो आप यहाँ पे लिख दो, कितना आएगा, 15 इंटू सिक्स जब आप करेंगे तो आपका कितना आएगा बताइए, 15 इंटू सिक्स जब करेंगे तो आपका 90 आएगा। तो ये आपका फाइनल आंसर रहा। ये आपका जब 115 को हम 106 से multiply करेंगे तो आपका फाइनल आंसर ये आएगा 12190। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी तरह से। नेक्स्ट हमने सपोज किया कि आपका 119 इंटू 112, चलिए हम लेते हैं नंबर। अब इसमें भी हमें सेम यही चीज़ अपनानी है जो हमने यहाँ पे डिस्कस की। 100 से 119 आपका 100 से कितना ज़्यादा है, 19 ज़्यादा है। ठीक है, 112 आपका 100 से कितना ज़्यादा है, 12 ज़्यादा है। इसमें हम क्या करेंगे, सेम वही आपको करना है। 112 में या तो 19 ऐड कर लो, या तो 119 में आप 112 ऐड कर लो, तो आपको कितना आएगा, 130।
वन आपका आएगा, ठीक है। अब इन दोनों का multiplication जो आएगा वो आप यहाँ पे लिख दो उसकी लास्ट टू डिजिट को। तो जब हम 19 को 12 से multiply करेंगे तो आपको कितना आएगा, 228। यहाँ की जो लास्ट टू डिजिट है वो हम यहाँ लिखेंगे 28, और ये जो आपकी 2 है ये हम यहाँ पे कैरी दे देंगे, तो आपको कितना आएगा फाइनल आंसर 13328। ये रहा इसका फाइनल आंसर। 119 को जब हम multiply करेंगे 112 से तो आपका आंसर ये आएगा 13328। चलिए एक क्वेश्चन आपको हम होमवर्क दे देते हैं। होमवर्क मैंने आपको दिया 135 इंटू 115 का multiplication कितना आएगा, ये आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ये आपका होमवर्क है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अब ज़रूरी तो नहीं कि आपका दोनों नंबर आपके 100 से कम है या दोनों नंबर आपके 100 से ज़्यादा हैं। हो सकता है आपका एक नंबर 100 से कम हो, हो सकता है आपका दूसरा नंबर 100 से ज़्यादा हो। तो हम इस पार्ट में डिस्कस करेंगे ऐसे नंबर्स की। तो पार्ट थ्री आपका रहने वाला है लेस देन हंड्रेड का multiplication हम करेंगे मोर देन हंड्रेड वाले नंबर से, ठीक है। चलिए इसको जानते हैं कैसे आपको करना है, कैसे क्वेश्चंस को डील करना है। यहाँ पे भी हम सेम वही करेंगे क्या जो हमने पिछले में किया था। हंड्रेड को आप किंग लेके चलेंगे, ये आपका किंग है, इसी से आप डील करेंगे। तो फिर चलिए क्वेश्चन देखते हैं। हमने पहला क्वेश्चन यहाँ पे लिया 84 जो कि आपका 100 से कम है, और एक कोई नंबर ले लेते हैं जो आपका 100 से ज़्यादा। सपोज हमने यहाँ पे 105 ले लिया, ठीक है। अब इस केस में हम multiplication कैसे करेंगे, तो प्रोसीजर आपका वही रहेगा जो हमने पिछले दो में डिस्कस किया। इसमें 84 आपका 100 से कितना कम है, तो ये आपका 16 कम है, ठीक है। अब 105 ये आपका 100 से कितना ज़्यादा है, आपका 5 ज़्यादा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, या तो आप 84 में प्लस फाइव कर लो, या तो आप 105 में 16 को सब्ट्रैक्ट कर लो, जो आए उसको यहाँ पे लिख दो, लास्ट टू डिजिट आप छोड़ दो। तो 84 में जब हम 5 को ऐड करेंगे तो आपका कितना आएगा, 89। सेम आप जब 105 से 16 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका 89 आएगा, ठीक है। अब हमने इन दोनों का क्या करना है, multiplication. तो इसका multiplication करेंगे तो आपका कितना आएगा, 80। पर ये हमें यहाँ पे नहीं लिखना है, यहाँ पे हमें क्या करना है, एक ज़रूरी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, हम यहाँ पे दो ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आपको यहाँ पे दो ज़ीरो लगाने हैं। ये जो आपका 80 आया है इसको हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक, अब फाइनल आंसर आपका कितना आएगा? एट एट टू ज़ीरो। बस यही है आपका फाइनल आंसर जब आप 84 को 105 से multiply करेंगे। ज़रूरी चीज़ आपकी क्या है, आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, जो लास्ट टू डिजिट है वहाँ पे आपको ज़ीरो को ही रखना है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो आपको और बेहतर समझ में आएगा। दूसरा क्वेश्चन हमने लिया 95 इंटू वन हंड्रेड एंड फाइव। अब इसमें हमें क्या करना है, तो इसमें देखते हैं। अब 95 आपका 100 से कितना कम है? 5। 115 आपका 100 से कितना ज़्यादा है? 15 ज़्यादा है। ठीक है, या तो आप 95 में प्लस फाइव कर लो, प्लस फिफ्टीन ऐड कर लो, या तो आप 115 में माइनस फाइव, फाइव आप सब्ट्रैक्ट कर लो, तो कितना आएगा? 110। ठीक, हमने क्या बताया था आपको कि जो लास्ट यहाँ पे टू डिजिट होंगी उनको आप क्या करोगे, उनको आप ज़ीरो कर दोगे। ठीक है, ये चीज़ हमने यहाँ पे देखी थी। अब इसका जब आप multiply करेंगे तो आपका कितना आएगा, तो ये आपका आएगा 75, है ना, 75 आया। अब 75 को हम यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देंगे, फिर जो आपका आएगा वो आपका फाइनल आंसर होगा, तो आपका आएगा 10925, ये आपका आएगा। यही आपका फाइनल आंसर है इस multiplication का। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। हमने सपोज किया 85 इंटू हमने ले लिया कोई भी नंबर, सपोज 125। ठीक है, अब इसमें हमें क्या कैसे क्या करना है, अब तो समझ में आ ही गया होगा आपको। तो 100 में जब आप 85 आप देखेंगे तो कितना कम है आपका, ये आपका लगभग 15 कम है। ठीक है, ये 125 आपका 100 से कितना ज़्यादा है, 25 ज़्यादा है। 85 में या तो आप 25 ऐड कर लो, या तो आप 125 में 15 सब्ट्रैक्ट कर लो, आपका कितना आया 110। जो लास्ट टू डिजिट हैं उनको हमने बताया था क्या करनी है आपको, यहाँ पे ज़ीरो कर देना है, लास्ट टू डिजिट यहाँ पे ज़ीरो कर दो। ठीक, और फिर आपको क्या करना है, इन दोनों का जो multiplication आएगा वो आप यहाँ पे लिखोगे। तो जब आप 15 को multiply करोगे किससे, 25 से, आपका आंसर कितना आएगा 375। ठीक है, ये 375 आया। अब आप सोचेंगे कि यहाँ तो टू डिजिट में आ रहा था तो हम ये कर रहे थे, यहाँ पे भी टू डिजिट में आया तो हम ये कर रहे थे। अब यहाँ तो मैटर आ गया है थ्री डिजिट का, आंसर आपका आया कितना multiplication में 375। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, सेम आपको वही चीज़ फॉलो करनी है। यहाँ पे आप लिखेंगे फाइव सेवन थ्री, सेपरेट करिए, अब कितना आपका आएगा यह आया फाइव, ये आया टू, ये आएगा आपका सिक्स, ये आपका ज़ीरो और ये आपका आया वन। यही आपका फाइनल आंसर है। तो ये हमने जान लिया कि अगर आपका नंबर सौ से कम है या सौ से ज़्यादा है या आपका नंबर सौ से कम सौ से ज़्यादा दोनों है तो उस केस में आप multiplication कैसे करेंगे। यहाँ पे भी हम एक क्वेश्चन आपको होमवर्क देंगे। तो 65 फाइव इंटू वन थर्टी फाइव, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। कमेंट करके बताइए, ये आपका होमवर्क है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये tricks समझ में आई होंगी। इजी tricks थी आपकी, हो सकता है आप ये कभी ना भूलें। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक और नई ट्रिक के साथ एक और नई वीडियो में। धन्यवाद।